देखिए फ्रेंड्स, क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का पेपर है जो 16 फरवरी को हुआ है, वो पेपर कोड है 302 ZM और 2023 का पेपर है। और देखिए इसका सॉल्यूशन कैसा होगा। तो इसके शुरू में मिलेंगे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरीके से, और कितने आपके सही गए आप ये चेकआउट कर सकते हैं इसमें। देखिए, और ये सारे के सारे हम करेक्ट वाले इसके ऑप्शन बता रहे हैं क्योंकि हम पहले ही चेक कर चुके हैं सारे के सारे इसके आंसर। तो पहला क्वेश्चन है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? तो वो है आपकी कवि बचन सुधा। कौन सी है? कवि बचन सुधा है। नेक्स्ट वाला है क्वेश्चन, श्रद्धा भक्ति निबंध के लेखक कौन है? तो श्रद्धा भक्ति निबंध के लेखक हैं आपके रामचंद्र शुक्ल हैं। कौन है? रामचंद्र शुक्ल हैं। नेक्स्ट वाला है कि रंगभूमि उपन्यास के लेखक हैं। रंगभूमि उपन्यास के जो लेखक हैं वो हैं आपके प्रेमचंद। कौन है? प्रेमचंद हैं। और नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है उसको देखें ध्यान से, क्या है? कर्मनाशा की हार कहानी के लेखक हैं, तो वो हैं आपके शिव प्रसाद सिंह। कौन है? शिव प्रसाद सिंह हैं। और नेक्स्ट वाला है, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है कि राष्ट्र का स्वरूप निबंध वासुदेव शरण अग्रवाल किस निबंध संग्रह से लिया गया है? तो ये लिया गया है पृथ्वी पुत्र से, पृथ्वी पुत्र से लिया गया है। चलिए आगे कौन से आ रखे हैं उसको देखें ध्यान से। देखिए आगे आपको मिले हैं, क्या है क्वेश्चन? देखिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है कि गिरिजा कुमार माथुर किस काल के कवि हैं? तो गिरिजा कुमार जो माथुर हैं ये आधुनिक काल के कवि हैं। ओके, नेक्स्ट वाला है कि प्रगतिवादी काव्यधारा के जो प्रमुख कवि हैं वो कौन से हैं? वो हैं आपके केदारनाथ अग्रवाल। कौन है? केदारनाथ अग्रवाल हैं। और नेक्स्ट वाला है वो देखें ध्यान से कि लहर काव्य कीर्ति के रचनाकार हैं, तो वो हैं जयशंकर प्रसाद। कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं। और नेक्स्ट वाला देखें क्या दे रखा है कि उर्मिला का विरह वर्णन साकेत के किस सर्ग में मिलता है? तो ये मिलता है नवम सर्ग में। कौन से सर्ग में? नवम सर्ग के अंदर मिलता है। और नेक्स्ट वाला देखें क्या रखा है कि परिवर्तन किस कवि की रचना है? जो परिवर्तन है वो है आपकी सुमित्रा नंदन पंत की है। कौन सी है? सुमित्रा नंदन पंत की है। और आगे आपको मिलेगा गद्यांश, और गद्यांश इस तरीके से आ रखा है, आप देख सकते हैं किस चैप्टर से लिया गया है, इसके चैप्टर का नाम पता होना चाहिए, बाकी आप सब जानते हैं कैसे करना है। ओके, और नेक्स्ट वाला दे रखा है इस तरीके से या में, और अथवा वाला आ रखा है अशोक के वृक्ष। ये अशोक मिल चुका है तो अशोक वाले चैप्टर से अशोक के फूल वाला, तो ये आपको याद होना चाहिए। और किस चैप्टर से लिया गया है, इसका राइटर कौन है, बाकी आप कर सकते हैं दिमाग लगा के इसको। और पद्यांश में देखें क्या रखा है, क्वेश्चन नंबर चार है, ये भी दस नंबर का है। तो पद्यांश आपको पता होना चाहिए किस चैप्टर से लिया गया है, इसका राइटर कौन है, इसके कवि कौन है, ये पता होना चाहिए, तभी आप कर पाएंगे। तो इस तरीके से पेपर आ चुका है, आप देख पा रहे होंगे इसको। और आगे देखिए क्या आ रखा है, उसको देखें ध्यान से। देखिए देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आ रखा है, ये आपका है साहित्यिक परिचय, और साहित्यिक परिचय आपको देना है, पाँच नंबर में है। और ये कीर्ति लिखनी है इसकी, और क्या देना है इसका साहित्य परिचय लिखना है। आपको कोई सा भी लिख देना है इसमें से तीन में से, वासुदेव शरण अग्रवाल का या हजारी प्रसाद द्विवेदी का, कोई से भी कर सकते हैं। इसमें जयशंकर प्रसाद का रखा है, कोई से भी लिख सकते हैं जो आपको पक्का याद हो।
और नीचे दे रखा है आपको जो हर साल आते हैं सेम टू सेम, ध्रुव यात्रा या पंचलाइट आप कोई सा भी लिख सकते हैं अस्सी शब्दों पाँच नंबर के लिए, या बहादुर कहानी का उद्देश्य लिख सकते हैं इसके यहाँ में। और सातवां क्वेश्चन दे रखा आपका, क्या दे रखा है, स्वयं पठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक के प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो आपको मुक्ति यज्ञ लिख देना है, गांधी जी के बारे में लिखना होता है। ये पाँच नंबर आपके पक्के होंगे। ओके, आसान पेपर है फ्रेंड्स, काफ़ी इजी पेपर आया है ये। तो देखिए खंड नंबर खा में क्या दे रखा है क्वेश्चन नंबर आठ में, इसमें आ रखा है आपका क्या, संस्कृत। ये संस्कृत का सेक्शन है और संस्कृत में आपको ये सब करा चुके हैं हम और काफ़ी इजी क्वेश्चन आए हैं। ये याज्ञवल्क्य मुवाच वाला आ चुका है, काफ़ी आपने याद किया कर दिया होगा। ओके, और नेक्स्ट वाला क्या दे रखा है उसको देखें ध्यान से। ये आ रखा आपके पास श्लोक आ रखा है, इसमें अनुवाद करना सात नंबर में, और ये भी काफ़ी ईजी है, ये सारे आपने कर दिए होंगे। ओके, तो इस तरीके के एग्जाम में सारे के सारे क्वेश्चन आंसर आ रखे हैं, उम्मीद है सब आपने कर दिया होगा। और आगे देखिए, आगे आपने क्या करा है, कितने सही हैं कितने गलत हैं। और आगे देखें आपने कितने सही करें कितने गलत करें, सारे के सारे ये आपके आ रखे हैं क्या, ये आपके आ रखे हैं मुहावरे। नौ दो ग्यारह होना सब पता आपको, उल्लू सीधा करना ये सब आपको पता, आराम से कर दिए होंगे। अब देखें क्वेश्चन नंबर दसवा, क्वेश्चन नंबर दसवा क्या है, संधि विच्छेद है। तो रवि का संधि विच्छेद क्या है, तो रवि को ऐसे दो शब्दों में तोड़ो जिसका कोई मतलब निकलता हो, तो रवि प्लस इंद्र, पहले वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि दूसरा वाला रवि तो गलत लिखा हुआ है। तो इस तरीके से पहला वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आप लगा सकते हैं पहला वाला ऑप्शन क्या है इसका, तो पहला वाला ऑप्शन है रवि प्लस इंद्र। क्या है रखा है कि रमेश का संधि विच्छेद क्या है, तो रमा प्लस ईश रमेश होता है, ऑप्शन नंबर ए वाला करेक्ट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट वाला देखें, नेक्स्ट वाला क्या दे रखा है उसको देखें ध्यान से। नेक्स्ट वाला क्या है, देखिए नेक्स्ट वाला देखें, नेक्स्ट वाला क्या दे रखा है कि अत्याचार का संधि विच्छेद क्या है, तो अति प्लस आचार अत्याचार होता है, अति प्लस आचार, अति प्लस आचार क्या होता है, अत्याचार होता है, तो ए वाला करेक्ट हो जाएगा। आगे देखें, आगे देखें, आगे क्या दे रखा क्वेश्चन नंबर गा में ये दे रखा विभक्ति और वचन, विभक्ति और वचन बताना आपको। आत्मनि, ये सारी आपको हमने ट्रिक से बता रखी है। ओके, नी आ गया लास्ट में तो क्या बन गया इसका, सप्तमी व्यक्ति एक वचन बन गया, तो पहला वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और आगे देखें आगे क्या दे रखा है, नेक्स्ट वाला देखें, नेक्स्ट वाला क्या दे रखा, नाम सु, नाम सु में सु आ गया तो सप्तमी व्यक्ति तो पक्का होगा, और ये हो जाएगा आपका सप्तमी व्यक्ति बहुवचन हो जाएगा, तो बी वाला इसका या ब वाला करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट वाला देखें क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है कि निम्नलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ चयन करके लिखिए। अभिराम का मतलब क्या होता है और अभिराम, अभिराम का मतलब क्या होता है और अभिराम का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। तो अभिराम का मतलब होता है बिना रुके या लगातार, अभिराम का मतलब होता है सुंदर, तो पहला वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से कर सकते हैं आप। और नेक्स्ट वाला देखें क्या दे रखा है, अन्न और अन्य, अन्न होता है अनाज खाने वाला और अन्य होता दूसरा कोई, तो अनाज और दूसरा हो जाएगा पहला वाला इसका भी करेक्ट। और आगे देखें आगे क्या दे रखा है, और आगे देखें क्या दे रखा है कि निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो सही अर्थ बताइए। तो काल का, जड़ का या चपला का, इनका सब दूसरा मतलब बताना है, ये सब आपको याद होने चाहिए। ओके, और आगे दे रखा निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए सही शब्द का चयन करके लिखिए जो वंदना करने योग्य हो, तो वंदनीय हो जाएगा जिसकी वंदना की जा सके। ओके, तो और आगे देखें नेक्स्ट वाला देखें क्या दे रखा है। देखिए देखिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन उसको देखें, जो जीता ना जा सके उसको बोलते हैं अजय। क्या बोलते हैं? अजय। जो जीता ना जा सके उसको अजय कहा जाता है। तो पहला वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे है निम्नलिखित में से किसी दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। तो शुद्ध करके लिखना है, मैं पानी पी लिया हूँ तो मैंने पानी पी लिया, इसको सही कर देना, या कर दिया होगा। वह लड़के कहाँ जा रहे हैं, तो वो लड़के कहाँ जा रहे हैं, इस तरीके से प्लूरल बनाना था इसका, तो आपने ये कर दिया होगा, उम्मीद है। कृपया अवकाश देने की कृपा करें, तो ये कृपया कृपया दो बार एक साथ नहीं आ सकता। तो इस तरीके से सारा का सारा पेपर आ चुका है 2023 का। वीर रस या शांत रस, इसके बारे में आपको लिखना है, या श्लेष अलंकार या रूपक अलंकार के बारे में लिखना है, चौपाई या छंद के बारे में, दोहे के बारे में लिखना आपको। तो इस तरीके से आ चुका सारा का सारा एग्जाम में, जो हर साल के साल आते हैं यही वाला है कि विद्यालय में नियुक्ति है तो प्रबंधक को एक आवेदन पत्र लिखिए। अगर आपको कहीं पर पढ़ाना है नियुक्ति के लिए, प्रबंधन के लिए या कुछ काम करने के लिए, तो उसके लिए एक पत्र लिखिए, आवेदन पत्र लिखिए। और या फिर दे रखा अथवा में अपने गाँव या अथवा में दे रखा अपने गांव अथवा शहर की बिजली समस्या है तो अधिकारी को एक पत्र लिखना होता है, तो अधिकारी को एक पत्र लिख देना काफ़ी इजी है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो नौ नंबर के लिए जो आपको ज़रूर करना होता है एग्जाम में, नौ नंबर काफ़ी होते हैं। देखिए साहित्य और समाज का अंत संबंध ये आ रखा है, महंगाई की समस्या कारण और निवारण। तो महंगाई सब जानते हैं कैसे कैसे बढ़ रही है, कैसे कैसे कम होनी चाहिए, क्या क्या करना चाहिए, इसके अंदर समाधान कैसा होना चाहिए, तो सब आपको ये लिखना था दिमाग के आधार पर या अपनी समझ के आधार पर। अपनी समझ के आधार पर आपको ये लिखना था आसान तरीके से। और आगे दे रखा कृषक जीवन की त्रासदी, मतलब जो कृषि के या किसानों की जो बुरी हालत है उसके बारे में लिखना है, या फिर जलवायु परिवर्तन के बारे में लिखना है, या भारतीय लोकतंत्र का भविष्य के बारे में लिखना है। अगर आपको इसी तरह की वीडियो और चाहिए और पेपर का सॉल्यूशन चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके।